हेलो प्रेंड़्स, कैसे ही है आप आशा करते हूं कि आप सभी स्वस्त होंगे, मस्त होंगे कई दिन हो गई है हमने लव ओरेकल डेग से चेक निंगे किया है कि आपके परसंगी के अनर्थी है और हम आपके लिए कार्ड निकालेंगे कि आप क्या सोचते हैं आपके person क्या सोचते है, you versus them, ठीक है, तो चलिए, पहले आपके person के card निकाल देते हैं, आपके person आपकी बारे में क्या सोचते हैं, और ये psychic reading होने वाली, अभी मैं आपके लिए card निकाल लोगी, दो card, देखी, यहाँ पर आपकी और उनकी energy में बहुत जदा अंतर है, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा यहाँ पर field हो रहा है guys, कि आपके तो सारे चक्रा, मैं आपके लिए बहले बता देती हूँ, ताकि आप reading को resonate कर पाएं, आपके तो सारे चक्रा alignment में है, आप enlightened है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप कि कुछ लोगों की कुण लिली activate भी हो सकते, यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है guys कि, आप 5D में enter कर चुके हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पर feel हो रहा है, crown चक्रा आपका activate है, ऐस मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जरूरी ने कि सभी के लिए reading हो, जिन से resonate होती है, जितनी resonate होती है उतनी लिए लिजिए, मुझे यहाँ पर हर चक्रा आपका activate लग रहा है, आपके दिल में बहुत प्यार है अपने partner के लिए, यहाँ पर मुझे ऐसा फील हो रहा है क कि आपका जो crown चक्रा है वो काफी activate है, blessings आ रही है आपके पास में और यहाँ पर जो है, एंजल्स आपको support कर रहे हैं, मुझे ऐसा यहाँ पर फील हो रहा है कि आप अपने partner को एक बहुत अच्छा compatible partner देखते हैं, आपके person भी जो हैं, अभी धीरे धीरे समझने लगे हैं कि कि आप एक अच्छी compatible partner है, ठीक है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि आपके अंदर spiritual maturity आई है, आपकी spiritual awakening हुई है, ठीक है, आप higher purpose के लिए आगे बढ़ रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि किसी wishes purpose के ही आपको यहाँ पर पृत्वी पर आना पड़ा, आप आप उसी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, continue आप आगे बढ़ रहे हैं, दोनों partner ही साथ साथ आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि देख सकते हैं, आप दोनों ही ठीक है, एक दूसरे को support करते वी आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन आप लोग सम आप आगे बढ़ रहे हैं, देखी, इदर इनका हाथ देख सकते हैं, इदर आपका हाथ देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ मेल फीमेल आप कोई भी हो सकते हैं, मेरे वीवर्स, यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं, कि आप दोनों एक दूसरे को support करते हुए आगे और मैं तो आगे अकेला ही बढ़ रहा हूं या बढ़ रही हूं, मेरा partner तो मुझे support करता ही नहीं है, guys ऐसा नहीं है, क्योंकि हम किसी ने किसी रूप में जरूर support करते हैं दूसरे को, और आप अगर सोचेंगे कि लड़ाई जगड़े रहते हैं आपकी life में, तो भी एक तर partner का support होता है, मुझे यहाँ पर यह फील हो रहा है कि आप दोनों ही एक दूसरे को support करते वे आगे बढ़ रहे हैं, चाहे, situation आपकी कैसी ही क्यों रही हो, आप एक विसेस purpose के लिए, higher purpose के लिए यहाँ पर आए हैं, और मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि guys कि आपकी manifestation power भी ब बहुत strong है, ठीक है, तो continue आप manifest करिये, और यहाँ पर मुझे ऐसा feel हो रहा है कि आप अपने partner को ऐसा देखते हैं, कि आपके partner आपको बिल्कुल support नहीं करते हैं, लेकिन guys ऐसा यहाँ पर बिल्कुल भी मुझे नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि support वो किसी ने किसी रूप में च हर्ट करते हैं, और यहाँ पर एक दो दिन में ही आपको शायद हर्ट किया है, आपके person काफी हर्ट किया है, यहाँ पर मुझे ऐसा feel हो रहा है कि आप काफी रोय भी हैं, और मुझे यहाँ पर यह भी feel हो रहा है कि आभी वो आपको समझने लगे हैं, कि आपका दुख उनको भी फील होने लगाए इससे पहले तो श्याद उनको आपका दुख मैशुस नहीं होता हो लेकिन मुझे दिक्षाइब रहे हैं मुझे यहां जही जहां पर यह भी दिखाइब दे रहा है कि कहीं ने कहीं वह आपको एक अच्छा compatible partner भी समझने लगे हैं इससे पहले तो शायद हो सकता है कि वो नहीं भी समझते हों क्योंकि मुझे यहां पर energy कुछ negative negative दिखाई दे रही है आपके person की इस वज़े से मुझे ऐसा फील हो रहा है कि शायद वो पहले आपको इतना अच्छा समझते भी नहीं हो और मैं दो कंपेडिबल पार्टनर नहीं देखते हों कि आप तो उनके लायक ही नहीं है ऐसा वो सूचते हैं लेकिन यहां पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है कि उनको ऐसा लगता है कि हम एक दूसरे के सपोर्ट सिस्टम भी है और हम एक दूसरे के सहारी आगे भी बढ़ रहे हैं यहां पर इससे पहले तो उनको ऐसा फील होता था कि आप ही आगे बढ़ रहे हैं आप ही सब कुछ कर रहे हो सकता है आपने काफी मैटेशन वगे रखीया हो आपने काफी इनर वर्क किया है और जिसकी वज़े से उनको ऐसा लगता था कि मैं तो पीछे रह गया हूँ मैं तो अंधेरे में रह रहा हूँ और आप उजाले की तरफ आगे बढ़ रहे हैं लेकिन उनको शायद अभी कुछ दिन में ही पता चला है कि वो भी उजाले की तरफ आगे बढ़ रहे हैं अंदेरे और परकास की जो लड़ाई है उसमें वो भी आपके साथ में ही है और वो भी जो है आपकी तरह ही उजाले की तरफ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि मुझे यहां पर यह दिखाई दे रहा है कि उनके भी करमा थे वो किलियर हो रहे हैं यहां पर यह भी मुझे उसको आप करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं ठीक है तो यहां पर मुझे ऐसी एनरजी पिक हो रही है जरूरी नहीं कि सभी के साथ रेजोनेट हो और यह बहुत कम लोग के साथ रेजोनेट हो सकती है ठीक है मैं अगर आपके परसन की देखूँ एनरजी तो मुझे यहां पर दीखाई देखाए दे रहे हैं है अब आपके साथ में हापके साथ में बहत खुशियाय चाहती है लुघर ओप साथन। आपको जो है ऐसा लगता हो कि यह कोई सपना देख रहा हूं मैं या देख रही हूं मैं ठीक है लेकिन मुझे यहां पर आपके पार्टनर के एनरजी चींज होती भी नजर आ रही है आपको भी थोड़ा सा जो है बैलेंस बना करके चलने की आशिकता है आपको अपने रिलेश निश्युर्शिप जो है वो आगे बढ़ सके ठीक है यहां पर मैं अगर आपकी यहां पर आपके दिल में बहुत प्यार है लेकिन आपके इनरजी बैलेंस है ठीक है मैंने बताया आपके चक्रा alignment में हैं आपके चक्रा मैंने बताया आपकी चक्र एक्टिवेट है आपकी एनरजी बैलेंस है आपके एनरजी में कोई भी प्रोब्लम नहीं है आप उनके बिना भी रह सकते हैं लेकिन मुझे यहां पर दिखाई दे रहे हैं कि फिलहाल जो है आप भी प्यार चाहते हैं और आ सफल कर दूसरे description को स्पॉर्ट है और बढ़ रहे हैं दोन ही यहां पर सेम और इनर्जी मुझे यहां पर भी मुझे संवड़ को ठीक है इंश्च है फीक हैं वह पर कहीं आपके साथ में भार जाना चाहते हैं ठीक हैं घूँने के लिए बहार जाना चाहते हैं थोड़ा लाइफ आपकी लाइफ जो है वो आप उनको ऐसा लगता है कि काफी हैक्टिक बन रही है इसलिए थोड़ा सा सुकून भी चाहते हैं नीचर से करेक्ट होना चाहते हैं और आपको अपना डिवाइन फैमना इन देखते हैं ठीक है चलिए दूसरे डेक से देख लेते जिससे द कि चारो तरफ दुस्मन हैं बहुत चादा दुस्मन आपको नजर आ रहे हैं और यह आपका सोल का कॉंटेक्ट है आपके परसंग को कोई कमी नहीं दूस्मन नजर आती है इसलिए आपका हट ब्रेक होता है ठीक है यानि कि आपके पार्टनर की फैमिली हो सकती है आपके पर अब हमने में सब्सकति आपकीसचिया आपने में पुड ख़गल रहा है और उपलास होदें हैं है यहां पर दिभाई हैं के लिखेवा न्यगार दिखाते हैं मुझिश क कंपटेबल पर्टटनर भी देखने लगे हैं आपका देखू तो मैं, आपका भी हर्ट चक्र एक्टिवेट है, मैंने पहले बताया था कि आप काफी enlightened हैं और आपके चक्रा एक्टिवेट हैं, मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि दोनों ही पार्टनर का भी हर्ट चक्र एक्टिवेट हो रहे हैं, आपके परसन को आपके साथ में लाने के लिए आपके परसन की help कर रहे हैं, और मुझे यहां पर फिर से दिखाई दे रहे है कि जब भी आप प्यार करेंगे तो आपके दुस्मनों के फिर कमी नहीं होगी क्योंकि आप से जैलेसी रखते हैं लोग पाग ठीक है यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जितना आप प्लोज आएंगे जितना बातचित करेंगे हास करके तो आपके दुस्मन उतना इस करेंगे क्योंकि हो सकता है कि फिर से आप लोगों की होट टॉक्स करवा दें यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं लेकिन अभी आप जो है आप या आपके पार्टनर हो सकता है कि कोई वर्क करना शुरू किया हो या फिर अपना उनका ट्रासफर हो सकता है या फिर उनका प्रमोशन हो सकता है या आपको कोई जोब मिल सकती है मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है कि आप जो है पेंटेकल्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं ऐसा मुझे या पर दिखाई दे रहे है या नहीं भी कुछ कर रहे हैं तो आप जरूर करिए ठीक है थोड़ा सा को पूरा करिए वरना आपका टाइम निकल जाएगा क्योंकि जिन्दगी में कुछ मौकी आते हैं और वो अगर हाथ से गमा दिये तो फिर वो टाइम पर आएंगे नहीं ठीक है तो यहां पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे गए इसकी आपको थोड़ा सा वोक अवे करना दे रहे हैं ठीक है तो यह थी गईज आपकी रिडिंग अभी मैं देखती हूं कि युनिवर्स की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है आपके पार्टनर के इनिशल और डेट बर्थ भी देखेंगे देखिए एटीन थर्टीन आपकी आपकी परसंगी हो सकती है 17 डेट बर्थ आपकी आपकी परसंगी डेट बर्थ हो सकती है 10 12 8 6 1 11 14 ठीक है अभी मैं देखती हूं इनिशल अभी मैं इनिशल देखती हूं तो आपके परसंगी इनिशल हो सकते है या आपके भी हो सकते है इसमें जेड आई एफ यू टी एम एक्स एन ओ वाई जी क्यों ठीक है एंजल्स के तरफ से मैं मैंसल्स देखूं देखिए आपको अपने लाइफ का कंट्रोल किसी और के हाथों में नहीं सोपन है अभी तक तो मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे आप पिंजरे में बंद हो गए हैं आपको समझनी आ रहा है कि इससे बहार कैसे निकलना है लेकिन यहां पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि free yourself अपने आपको आजाद करिए उस पिंजरे से अपने आपको बहार निकालने की जरूरत है आपको आपको कमफर्ट जोन को छोडने की जरूरत है यहां पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर से आपकी मुलाकात होगी जिससे आपके बच्चे भी हो सक कि आपको करना क्या है आप क्या चाहते है ठीक है आप जो भी चाहते है आपकी लाइफ में वो मैनिफेस्ट करिए जरूर आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी होगी ठीक है आप एक दूसरे के पर्ति अडिक्टिड भी हैं या आपके पर्सन आपके पर्ति अडिक्टिड है या आपके पार्टनर के पर्ति अडिक्टिड मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, हर्टू हर्ट कन्वर्शेशन कीजिए, आप honestly discuss कीजिए अपने feelings को एक दूसरे के साथ म और इससे पीस और हार्मनी आएगी आपकी लाइफ में जो आप चाहते हैं वो बताईए वो क्या चाहते हैं वो भी बताएंगे आपके दो या तीन बच्चे हो सकते हैं मुझे बार बार यही मैसेज मिल रहा है और मुझे यहां पर दिखाई दे रहे हैं कि अभी तक आप अप अपने कमफर्ट जोने बैठे वे थे कि आपके बसकी बात नहीं है आप तो बस अब अंदर बंध हो गए हैं ऐसा नहीं है अभी आप अपने आपको आजाद करी बाहर निकाले उससे कमफर्ट जोन से और कुछ काम करना शुरू कीजिए और आप अपनी लाइफ में खुश् रेजनेट हुई हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थेंक्स फूर वचिंग